कहते हैं हर बीमारी की जड़ हमारा पेट है और ऐसे में आपको क्या करना होगा? पेट को साफ रखना होगा और जब आपका पेट साफ रहेगा तभी आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। और इसके लिए लोग पेट को साफ रखने के लिए तरह-तरह की चीजों का इस्तेमाल करते हैं। आज मैं आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने वाला हूं जो आपके पेट को साफ रखने के लिए रामबाण का काम करेगा और वो है दोस्तों Triphala. Triphala एक आयुर्वेदिक औषधि है। Triphala को हजारों सालों से आयुर्वेद में जड़ी बूटी के रूप में उपयोग किया जाता रहा है। Triphala क्या है इसके बारे में शायद आप तो अच्छी तरह से जानते होंगे, लेकिन जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि Triphala ये तीन फलों से मिलकर बना होता है। ये फल है हरड़, बहेड़ा और आंवला। आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर यह जो Triphala है आपके पूरे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। यह आपके शरीर में अमृत का काम करता है। Triphala में विटामिन सी, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर समेत कई सारे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं। यदि हम इसको रात को सेवन करते हैं तो सुबह हमारा पेट बिल्कुल साफ हो जाता है। पूरे शरीर को डिटॉक्स करने का काम करता है, जिस वजह से शरीर में पनपने वाले रोग दूर चले जाते हैं। बुढ़ापे के असर को स्लो डाउन कर देता है। जी हाँ दोस्तों, आयुर्वेद में Triphala के गुणों के बारे में पूरी डिटेल्स में बताया गया है। यदि कोई व्यक्ति नियमित रूप से इसका सेवन करता है या फिर हफ्ते में दो बार भी अगर इसका सेवन कर लेता है तो उसके पूरे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। आज हम जानने वाले हैं Triphala क्या-क्या फायदा करता है और Triphala लेने का सही तरीका क्या है। तो वीडियो से अंत तक बने रहिए और अब तक आपने Ayurveda Best Solution को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Triphala का सेवन करने से सबसे पहला फायदा होता है कि पाचन तंत्र हमारा मजबूत हो जाता है। यह डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है। इसके सेवन से खाना अच्छे से पचता है। Triphala चूर्ण खाने से पेट साफ रहता है। यह गैस, अपच, ब्लोटिंग जैसी समस्याओं को दूर करता है। Triphala जो है ये पाचन तंत्र को नेचुरली साफ और डिटॉक्सिफाई करता है। इसकी वजह से पेट के सभी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। अगर आपको पेट से संबंधित किसी भी तरह का रोग हो तो 30 दिनों तक Triphala खाकर देखिए, आपको जबरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। इसके अगले फायदे की बात करें तो ये आंखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत फायदेमंद होता है और जो व्यक्ति रोजाना इसका प्रयोग करता है निश्चित रूप से उसकी आंखों का चश्मा उतर जाता है। जी हाँ, आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। हम लोग वैसे भी चौबीसों घंटे मोबाइल से चिपके रहते हैं, ऐसे में Triphala हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। Triphala आंखों को हेल्दी रखता है और ग्लूकोमा, मोतियाबिंद जैसी समस्याओं के रिस्क को कम करता है। इसके लिए क्या करना होगा, रोजाना Triphala का सेवन कीजिए और साथ-साथ में Triphala के पानी से आंखों को धोइए। रात को दो गिलास पानी के अंदर एक चम्मच की मात्रा Triphala डालिए। सुबह छान कर उस पानी से आंखों को धोइए, इससे आंखों की रोशनी तेज होगी। ऐसा आप हफ्ते में दो दिन कर सकते हैं। Triphala पानी से आंखों को धोने और Triphala का सेवन करने से कई लोगों को मैंने देखा है कि उनकी आंखों से संबंधित समस्याएं धीरे-धीरे ठीक हो जाती है। किसी को अगर कम दिखाई देता है, धुंधला दिखाई देता है, मोतियाबिंद की प्रॉब्लम है तो उसमें फायदा मिलता है। इसका इस्तेमाल करके देखिएगा।
इसके अलावा Triphala के सेवन करने से स्किन संबंधी समस्याओं में भी फायदा मिलता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने में मदद करते हैं। साथ ही इसके सेवन से चेहरे पर चमक आने लगती है, चेहरा ग्लो करने लगता है। आपने देखा होगा बहुत से लोग होते हैं जिनका चेहरा अलग ही दमकता है, हजारों की भीड़ में भी वो अलग ही चमकते हैं। उनके चेहरे पर बिल्कुल उदासी नहीं होती, बहुत ज्यादा एनर्जेटिक महसूस करते हैं। जी हाँ, Triphala का सेवन करके आप ऐसा बन सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको 90 दिनों तक Triphala का सेवन करना होगा। एक्ने, मुहासे, फाइन लाइंस, पिगमेंटेशन और इन्फेक्शन से छुटकारा दिलाने में Triphala सबसे बेहतरीन औषधि है। Triphala के अगले फायदे की बात करें तो यह हमारी मेमोरी को शार्प करने में मदद करता है, हमारी बौद्धिक क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। अगर किसी का दिमाग बहुत कमजोर है, किसी चीज को जल्दी भूल जाते हैं, उम्र बढ़ने की वजह से जो हमारी सोचने समझने की क्षमता होती है वो कम हो जाती है, तो उसको ये रिगेन करता है। दिमाग में मौजूद डेड सेल्स रीजनरेट होने लगता है। इसके अलावा अगर शरीर में कमजोरी आ गई है, शरीर बहुत दुबला पतला हो गया है, शरीर में आलसपन रहता है, कोई भी काम करने का मन नहीं करता, बॉडी में एनर्जेटिक फील नहीं होता, तो उस केसेस में भी Triphala बहुत फायदा करता है। क्योंकि जब आप Triphala का सेवन करोगे तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम इंक्रीज होने लगेगा, खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा, आपकी भूख बढ़ेगी। और जाहिर सी बात है, जब आपको भूख बढ़ेगी तो आप खाना अच्छे से खाओगे और अच्छे से पचेगा तो शरीर में उसके पोषक तत्व लगेंगे। इससे कमजोरी दूर होगी, शरीर में ताकत आएगी और आप हमेशा खुद को एनर्जेटिक फील करोगे। यही नहीं, ये मोटापा कम करने का भी काम करता है, शरीर को डिटॉक्स करने का काम करता है। जो शरीर में चर्बी जमी है ना यहाँ वहां, उसे निकालने का काम करता है। Triphala के सेवन करने से, जैसे मैंने बताया कि पाचन तंत्र मजबूत होता है और साथ साथ में हमारा मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट होता है, जिससे हमारे शरीर का जो एक्स्ट्रा फैट है वो रिड्यूस होने लगता है और शरीर हमारा तंदुरुस्त हो जाता है, फिट हो जाता है। अगले फायदे की बात करें तो बालों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी इससे दूर होने लगेंगे। किसी वजह से अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं, बहुत ज्यादा झड़ने की प्रॉब्लम है, तो Triphala के सेवन से आपके बाल काले होने लग जाएंगे, स्कैल्प में मजबूती आएगी, जिस वजह से आपके बाल झड़ने बंद हो जाएंगे। इसके अलावा Triphala के सेवन से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है। डायबिटीज के पेशेंट के लिए यह बहुत फायदेमंद होता है दोस्तों। अगर कोई डायबिटिक है तो Triphala का सेवन कर सकते हैं। अब Triphala के तो इतने सारे से फायदे हमने जान लिए, लेकिन Triphala बनाना कैसे है? देखिए Triphala देखिए triphala powder आपको बाजार में भी मिल जाएगा, लेकिन आप बाजार से पाउडर खरीदने के बजाय घर पर ही बनाइए। सूखे फॉर्म में आप आंवला, बहेड़ा और हरड़ ले आइएगा और इसे पीसकर कूटकर इसका पाउडर बनाकर इस्तेमाल कीजिएगा। तो कितने अनुपात में लेकर आना है? सूखा आंवला 150 ग्राम, बहेड़ा 100 ग्राम और हरड़ 60 ग्राम। इन तीनों ही चीजों को कूट पीसकर दरदरा पाउडर बना लीजिए। और इसका सेवन कब करना है? रात को एक चम्मच की मात्रा में एक गिलास पानी के अंदर भिगो कर रखना है और सुबह गुनगुना करके इसमें शहद डालकर या फिर थोड़ी सी मात्रा में गुड़ डालकर आप ले सकते हैं।
अगर आप डायबिटिक हैं तो बिना शहद और गुड़ का लीजिएगा, इससे बहुत अच्छा फायदा मिलता है दोस्तों। लेकिन Triphala लेने के साथ साथ आपको दो तीन चीजों का विशेष ध्यान रखना है। अगर आप बहुत ज्यादा खट्टा, तले पदार्थ, मांस, मदिरा का सेवन करते हैं तो उसको अवॉइड करना है। और जो Triphala आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो बिल्कुल ताज़ा बना होना चाहिए। Triphala इतना ही तैयार कीजिएगा कि वो तीन से चार महीने से ज़्यादा ना चले। और जो Triphala चूर्ण है तो उसे किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रखें, उसके अंदर हवा नहीं लगनी चाहिए। तो इस तरह से Triphala का इस्तेमाल कीजिए और बताए गए सारे फायदे उठाइए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Triphala से संबंधित कोई और जानकारी अगर आपके पास है तो आप कमेंट करके बताइएगा। और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, किस शहर से, किस गांव से देख रहे हैं, ये भी बताते जाइएगा। तो अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। मिलता हूं अगले वीडियो में। धन्यवाद।